संसद में देश भर का पूर्ण बजट केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण और राजस्थान विधानसभा में प्रदेश का पूर्ण बजट डिप्टी सीएम एवं वित्त मंत्री दीया कुमारी ने पेश किया। इस दौरान केंद्र और राज्य में एक अनूठी तस्वीर भी देखने को मिली। दोनों जगह ही महिलाओं ने या यूं कहें लक्ष्मियों ने देश और प्रदेश का बजट सदन में रखा। बजट को लेकर पक्ष और विपक्ष ने अपनी अपनी राय भी रखी। जहां सत्ता पक्ष ने बजट को अब तक का सबसे अच्छा बजट बताया, तो वहीं विपक्ष ने इसे सबसे खराब श्रेणी में माना। इसी कड़ी में राजस्थान के सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री अविनाश गहलोत ने बजट को लेकर अपनी प्रतिक्रिया दी। साथ ही उन्होंने विपक्ष पर भी जमकर हल्ला बोला। मंत्री गहलोत ने कहा कि विपक्ष में बयानवीर बहुत ज्यादा हैं, वे सिर्फ और सिर्फ बयान देने में महारत हासिल कर रखी है।
देखिए, राजस्थान सरकार ने अपना जो बजट दिया इस बार 10 जुलाई को, पहले लेखानुदान था, उसके बाद में पूर्णकालीन बजट राजस्थान की वर्तमान सरकार का पहला बजट था। मैं माननीय मुख्यमंत्री जी का और माननीय वित्त मंत्री जी का धन्यवाद देता हूं कि जिन्होंने ऐतिहासिक बजट प्रस्तुत किया है। ये प्रधानमंत्री मोदी जी के उस सपने को साकार करेगा जहां उन्होंने दो हज़ार सैंतालीस में विकसित भारत की कल्पना की है और विकसित भारत के लिए विकसित राजस्थान का होना जरूरी है। बहुत सारे ऐतिहासिक काम जो हैं वो हमारी इस वर्तमान सरकार में राजस्थान की सरकार ने किए हैं। चूँकि केंद्र का बजट भी अभी हाल ही में कल आया है, केंद्र का बजट और राजस्थान स्टेट का बजट ये बहुत महत्वपूर्ण है राजस्थान को और भारत को आगे बढ़ाने के लिए। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि युवा, गरीब, महिला, किसान ये प्रमुख वर्ग हैं जो देश को, प्रदेश को आगे बढ़ाने के लिए काम करते हैं। किसानों के सम्मान में भी प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो आने वाले पांच राज्यों में भारत के किसान क्रेडिट सेवा शुरू करने का निर्णय किया है। प्रधानमंत्री अन्न गरीब कल्याण की जो योजना है उसको फिर आगे पाँच साल के लिए बढ़ाने का निर्णय किया है। युवाओं को चार करोड़ रोजगार का वादा किया गया है, एक करोड़ लोगों को इंटर्नशिप का वादा किया गया है और प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के माध्यम से पच्चीस हजार से अधिक गांवों को जोड़ने का लक्ष्य लिया गया है। लखपति दीदी के माध्यम से तीन करोड़ मातृशक्ति को आर्थिक रूप से ताकत देने का काम किया है और ये जो मुद्रास्फीति की जो दर है वो चार प्रतिशत की जो लक्ष्य है हमने रखा है वो रहने का हमारे इस बजट के अंदर अनुमान है। और हमने तिरसठ हजार गांव में जनजातीय उन्नत ग्राम अभियान चलाने का निर्णय लिया है और मुद्रा लोन की जो सीमा थी उसको दस लाख से बढ़ाकर बीस लाख रुपए कर दिया है। इसके साथ ही प्रधानमंत्री आवास के तहत आने वाले समय में तीन करोड़ नए पक्के मकान गरीबों के लिए बनाए जाएंगे।
और तीन प्रतिशत की ब्याज दर से हमारे जितने भी छात्र हैं उनको लोन की सुविधा होगी। अपने जो एजुकेशन स्टडी है उसमें कुछ अगर आप कोचिंग करते हो तो तीन प्रतिशत दर से उनको लोन की सुविधा है। इसके साथ ही जैसे इलेक्ट्रॉनिक वाहन है वो सस्ते हो रहे हैं, सोना चांदी सस्ता हो रहा है, लेदर सस्ता हो रहा है, कैंसर की जो कुछ दवाएं वो सस्ती हो रही है, इलेक्ट्रॉनिक आइटम सस्ते हो रहे हैं, बहुत कुछ उन्होंने किया है। टैक्स स्लैब वैसा का वैसा रखा है उन्होंने, पहले जैसा ही जो टैक्स फ्री है वो रखा है। और मोबाइल फ़ोन हो, चार्जर हो, इस पर सीमा शुल्क में पंद्रह प्रतिशत की छूट उन्होंने दी है। इसके अलावा आगामी चार साल में चार करोड़ के रोजगार का मैंने बता ही दिया है और रोजगार सृजन हेतु दो लाख करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे आने वाले समय में। ग्रामीण विकास हेतु दो लाख छियासठ हजार करोड़ रुपए का प्रावधान उन्होंने किया है। और मुद्रा योजना की जो ऋण सीमा बीस लाख हो गई है, विशेष रूप से बिहार और आंध्र प्रदेश को विशेष पैकेज दिया गया है, जिसमें साढ़े सत्तावन हजार करोड़ रुपए का जो है बिहार को और पंद्रह हजार करोड़ का जो है वो आंध्रा को उनको दिया गया है। चूँकि काफ़ी समय से मांग भी थी और पिछड़ा हुआ स्टेट भी है। इसके अलावा बहुत सारी है हमारे माताओं के लिए, बहनों के लिए, युवाओं के लिए, किसानों के लिए किसान सम्मान निधि प्रधानमंत्री मोदी लगातार दे ही रहे हैं। हमारी स्टेट की गवर्नमेंट ने भी कहा है कि हम लोग चरणबद्ध तरीके से छः हज़ार को बारह हज़ार रुपये करेंगे। और बिजली के क्षेत्र में हो, चाहे पानी के क्षेत्र में हो, इंफ्रास्ट्रक्चर में हो और इंडस्ट्री के क्षेत्र में हो, हमारी सरकार ने कहा कि हम बहुत व्यवस्थित तरीके से राजस्थान को भी आगे ले जाएंगे। और जो हमारे पाली जोधपुर के बीच में एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है वो केंद्र सरकार की तरफ से कल इंडस्ट्री के लिए घोषणा हुई है, तो निश्चित ही बड़ा काम है। और विकसित भारत के संकल्प को पूरा करने के बजट है। राजस्थान को और भारत को आने वाले समय में आर्थिक रूप से सक्षम हो, सैन्य रूप, सैन्य शक्ति के रूप में ताकतवर बने और हम लोग विश्व के अंदर भारत का मान सम्मान बढ़ा सके, इसके लिए बहुत महत्वपूर्ण बजट है। समर्थ भारत, सक्षम भारत, आत्मनिर्भर भारत की कल्पना अगर कहीं पूरी होगी तो इस बजट के माध्यम से।
पूर्व मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास का कहना है कि जो डबल इंजन की सरकार है वो फेल हो चुकी, जनता सरकार को ढूंढ रही, सरकार मिल नहीं रही, उस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
प्रताप सिंह जी खाचरियावास खुद कहाँ है? जो व्यक्ति लोकसभा के चुनाव हार गए हो, विधानसभा के चुनाव हार गए हो, हार के अलावा उनके पास में दूसरी कोई उपलब्धि नहीं है। तमाम मंत्रिपरिषद के सदस्य जो थे राजस्थान के पिछली कांग्रेस सरकार के, वो सारे के सारे लगभग हार चुके हैं। इनके तो बयानवीर हैं ये तो, ये ऐसे कोई काम करते नहीं है, बयानों के कारण सुर्खियों में रहना पसंद करते हैं। लेकिन फिर भी वर्तमान बीजेपी की सरकार के जो काम हैं वो जनता उसको पसंद कर रही है और निश्चित ही आने वाले समय में राजस्थान एक सक्षम राजस्थान बनेगा, आत्मनिर्भर राजस्थान बनेगा, विकसित राजस्थान बनेगा। इसके लिए हमारे मुख्यमंत्री के नेतृत्व में और हमारी पूरी मंत्रिपरिषद है, वो चुनावी घोषणा में जो चुनावी वर्ष में जो घोषणा होती है वो काम हमने चुनाव के खत्म होने के बाद में किया है। ऐसा कभी आपने सोचा है कि शुरुआत के छः महीनों के अंदर सवा दो लाख करोड़ रुपए के एमओयू बिजली के क्षेत्र में हो जाए?
लगभग पैंतालीस हज़ार करोड़ की ईआरसीपी की योजना मंजूर हो जाए, जिसको राजस्थान की 40 प्रतिशत आबादी आबादी लाभान्वित होगी, दो लाख अस्सी हज़ार हेक्टेयर सिंचाई होगी। यमुना जल समझौता हुआ सीकर चूरू झुंझुनू के लिए, शेखावटी के लिए, जो हरियाणा सरकार के साथ एमओयू हुआ है, ईआरसीपी मध्य प्रदेश सरकार के साथ में हुआ है। और बिजली के क्षेत्र में देख लो, इंडस्ट्री के क्षेत्र में देख लो, सब तरीके से राजस्थान को आगे बढ़ाने के लिए, विकसित करने के लिए ये सब है। क्या कांग्रेस के पास में पाँच साल का समय नहीं था? तब वो काम करने चाहिए थे। मैं दावे के साथ में कह सकता हूँ, कांग्रेस ने अपने पिछले पाँच साल के घोषणा पत्र में जो वादे किए थे, फिफ्टी परसेंट भी धरातल पर उतर नहीं पाए। और हमने जो वादे किए हैं हमारे मुख्यमंत्री जी ने, और जब हमने बीजेपी का संकल्प पत्र जारी किया था, घोषणा पत्र जारी किया था चुनाव से पहले, उसके फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा हमने शुरुआत के छह महीने में काम पूरे कर दिए। सारे विभाग के जो हंड्रेड डेज का एक्शन प्लान था उसको एट्टी परसेंट के करीब हम लोगों ने पूरा कर दिया है। और मैं दावे के साथ ये भी कह सकता हूं कि इस वित्तीय वर्ष में जो जो घोषणा हुई है उसका एक्शन प्लान तैयार कर लिया गया, उसकी लैंड अलॉटमेंट हो गई है, उसकी स्वीकृति के लिए डॉक्यूमेंट तैयार हो चुके हैं। और प्रभारी सचिव, प्रभारी मंत्री मिलकर राजस्थान के प्रत्येक बजट घोषणाओं को इंप्लीमेंट करने के लिए तैयार है। और मैं सोचता हूं कि हमने टेंडर लगाने के बारे में सोच लिया, मेरे वहां तीस करोड़ की रोड स्वीकृत हुई है, हमने प्रस्ताव बना के भिजवा दिया है, एफडी डिपार्टमेंट जाके वहां से स्वीकृति एफएस के आते ही हमारा टेंडर लगने वाला है। और जो बड़े काम हैं उनके भी टेंडर लगाने की हम लोग प्रोसेस शुरू कर दिए। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ, यह पहली बार हुआ ऐसा भजनलाल जी के नेतृत्व में कि हम लोग जो कहते हैं वो करते हैं और सही समय पर करते हैं। मुख्यमंत्री जी बार बार कहते हैं शिलान्यास भी हम करेंगे, उद्घाटन भी हम करेंगे।
और जो आने वाले जो उपचुनाव है उनको आप कैसे देखते हैं, क्योंकि पांचों जगह इंडी गठबंधन के तहत जो सीटें थी और वो पांच, क्या बीजेपी जीत पाएंगी पांचों?
देखिए, राजस्थान में जिन पांच जिन राजस्थान में जिन पांच सीटों पर उपचुनाव है, परंपरागत रूप से कांग्रेस और विपक्ष के पास में वो सीटें रही है, लेकिन हमारी सरकार पूरा प्रयास करेगी इन पांचों सीटों पर हम लोग चुनाव जीतें। अच्छे उम्मीदवार को चुनाव मैदान में उतारा जाएगा जिसको वहां की जो क्षेत्र की जनता है वो पसंद करे, उनको चुनाव में जिताएं। और निश्चित ही माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में ये पांचों की पांचों सीटें हम लोग जीतेंगे। हमारा कार्यकर्ता, हमारा संगठन और हमारी सरकार के कामकाज, ये सब मिलकर काम करेंगे तो निश्चित इन पांचों उपचुनाव के अंदर हम लोग जीतेंगे।
क्योंकि कल विधानसभा में रविंद्र सिंह भाटी का भी बयान था कि जो राजस्थान है वहाँ पे बेरोजगारी की मार बहुत हो रखी है, सत्तर लाख प्लस से ज़्यादा युवा बेरोजगार हैं, तो चार लाख नौकरियाँ कैसे हो पाएगा उनका?
देखिए, निश्चित ही ये बात सही है कि पिछले पाँच सालों में कांग्रेस के समय साढ़े अट्ठाईस प्रतिशत की बेरोजगारी दर राजस्थान की थी, जो भारत में नंबर दो पर हम लोग थे बेरोजगारी के मामले में। हमारे मुख्यमंत्री जैसे ही मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली, हम लोगों ने बाईस हजार लोगों को एक साथ नौकरी दी है अभी रोजगार मेला लगाकर पिछले ही महीने दस पंद्रह दिन के अंदर अंदर। हाँ, हम लोगों ने चार लाख नौकरी का वादा किया है, हम लोगों ने एक लाख नौकरी, एक लाख रोजगार इसी एक साल में देने हैं। उसमें से आपने थोड़े दिन पहले देखा होगा कि चिकित्सा मंत्री जी ने जब विधानसभा में अपनी बजट की डिमांड पर जब रिप्लाई किया, तब उन्होंने पचास हजार के करीब नौकरियों को इसी साल मार्च से पहले पहले भरने के लिए बोला है। सत्ताईस बाईस हज़ार हम लोग दे चुके हैं, पचास हज़ार हमारी हेल्थ डिपार्टमेंट की आ जाएगी, सत्तर हज़ार के करीब ये हो गया, बीस तीस हज़ार हमारी और अलग अलग जो हमारी वैकेंसियाँ हैं उसके माध्यम से आ रही है। यूटी यूटीबी के माध्यम से भी हम लोग लेने वाले हैं। ऐसे करके एक लाख के करीब जो नौकरियां हैं वो इसी साल लगने वाली है, इसी साल नियुक्ति होने वाली है। तो अब अगर एक लाख हमारी चुनाव खत्म होने के प्रथम वर्ष में अगर हो गई तो चार लाख की नौकरी देना, रोजगार देना कोई बड़ी बात नहीं है। और हम ये करके दिखाएंगे कि हमने जो चुनावी घोषणा पत्र में वादा किया था, हमारे मुख्यमंत्री ने बजट में जो वादा किया था, उसको हम लोग सही समय पर पूरा करेंगे।
क्योंकि देखा गया कि कुछ समय से, कुछ सालों से पेपर लीक का जो मामला चल रहा है कि पे, बच्चे पेपर दे के आते हैं, पता चलता है पेपर लीक हो गया। कभी ऐसा तो नहीं हो जाएगा कि
देखिए, ये कांग्रेस ये कांग्रेस की विफलता थी कि पिछली कांग्रेस की सरकार के समय राजस्थान में 19 प्रकरण दर्ज हुए थे। इस पेपर लीक के अंदर जो जो दोषी थे, कांग्रेस की सरकार उनके खिलाफ में कोई कार्रवाई नहीं की। हमारी जैसी सरकार बनी, हमने एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स का भी गठन किया है, पेपर लीक के माफियाओं पर शिकंजा कसने के लिए एसआईटी का गठन किया है और 100 से 150 के बीच में जो अपराधी हैं, मुलजिम हैं, इस पेपर लीक के गिरोह के अंदर शामिल हैं, उनको हमने गिरफ्तार किया। उनके खिलाफ लगातार कार्रवाई जारी है। पेपर लीक में जो लोग थे, अपराधी थे, उनके घर पर बुलडोजर चलाकर उनके जो पक्के मकान उनको तोड़ा जा रहा है। कार्रवाई हमारी पूरी मुस्तैद है और हमारी सरकार बनने के बाद में दो से तीन पेपर हुए हैं। एक भी पेपर के अंदर अगर कहीं गिरोह पकड़ा गया हो या नकल कहीं हुई हो या कहीं पेपर लीक हुआ तो आप लोग बताएं। हमने कड़े कानून बनाए, कड़े कानून के साथ हमारी पारदर्शिता भी है, क्योंकि पिछले कांग्रेस के समय उनके नेता लोग, उनके कार्यकर्ता इस पेपर लीक के गिरोह में शामिल थे, इसलिए इस प्रकार की घटनाएं हुई थी। छब्बीस लाख के करीब रीट के एक विद्यार्थी जब राजस्थान परीक्षा देने के लिए जाते हैं, उनके जो बूढ़े माँ बाप है अपनी कमाई का पैसा लगाते हैं कोचिंग के ऊपर, और जब पता लगता है कि पेपर लीक हो गया, तब उसे बूढ़े माँ बाप की जो आ, मनोभाव है उसको हम लोग देख नहीं सकते हैं। हमने तैयारी की है कि किसी भी प्रकार के पेपर लीक के आ, कोई केस नहीं हो, पारदर्शिता का पेपर हो, युवाओं के साथ में न्याय हो, ये हमारी सरकार ने संकल्पित किया है और निश्चित इस पर हम लोग खरे उतरेंगे।